आप क्या कर रहे हैं कि उनका moral डाउन कर रहे हैं आपका tik-tok बैन हो गया है तो आप उससे आहत हैं तो उसका गुस्सा आप देश पे निकालेंगे क्या एंड टिक-tok से क्या हो रहा है चाइना वो देश का पूरा information ले जा रहा है और यह अभी उस type का situation नहीं है कि आपका खरए हैं देश के परधान मंतरी पर सवाल उठा रहे हैं आपको कभी कभी यह नहीं सवंच में आता है कि आप लोग एक particular party का बिरोध करते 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 कब देश को बिरोध करने की सीमा को लांग जाते हैं आपको पता ही नहीं चलता अब Indian army पे सवाल उठा कि in you क्या मिलेगा जो आर्मी आपको इस रिस्पेक्टिव आपका क्या कास्ट है रिलीजन क्या है उसको बिना सोचे हुए वो देश के सीमा पे खड़ी ये लड़ रही है आपके लिए मरने के लिए तयार है अगर वो हड़ जाये फिर देखो भी चाइना के लोग और जो पाकिस्तान के सब वो कुछ भी करते हैं तो उस पर सवाल उठाते हैं जो भी होता है आप उनका मोराल डाउन करने पर लगते हैं आपके अंदर इतनी घिरला पता नहीं कहां से उत्पन्न हो रही है आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं क्या मिलेगा उससे आखिर में मिलेगा क्या आपका फाइदा क्या है आपका तो कम से कम बेसिक चीज़े ये हैं कि देश जब किसी परिशाने से गुजर रहा हो देश में कोई संकट आ रहा हो या इस टाइब का सिजुशन बन रहा हो तो कम से कम आप लोगों को देश के साथ खड़े होना चाहिए धर्निवाद